दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों गुड मॉर्निंग। तो रविवार का दिन है, कैसे हैं आप सब कमेंट करके बताएँ। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं साथियों एक और महत्वपूर्ण अपडेट की, जो है Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022, यानी कि संविदा सेवा नियम, शॉर्ट में इसे सीएसआर भी आप लोग कह सकते हैं, ठीक है। तो पाँच प्रतिशत वेतन वृद्धि और चिकित्सा विभाग के लिए आदेश जारी किया गया, जो कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में जो कर्मचारी शामिल किया गया उनको लेकर के। काफ़ी सारे बच्चों की क्वेरीज थी कि सर इस पर वीडियो बना दीजिए, तो हाजिर हैं हम इसी बात पर वीडियो लेकर के। और ये आदेश आप लोगों ने देखा होगा 6 जुलाई को निकाला गया था एनएचएम की तरफ से, और इस एनएचएम में बताया गया था कि कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स के तहत जो नियुक्त कर्मचारी किए गए हैं उनको भुगतान के बाबत कुछ निर्देश यहाँ पर इन्होंने दिया था, और इसमें बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बदलाव की हैं। और इसमें बताया गया है एनपीएस काटा जाना चाहिए। क्या जो आपको सैलरी मिलेगा उसमें एनपीएस काटा जाना चाहिए, ना कि पीएफ। पीएफ और एनपीएस दो, दोनों बहुत अलग चीज़ें हैं, ठीक है। तो इन्होंने कहा है कि जो पीएफ ना काटा जाए जबकि एनपीएस काटा जाए। एनपीएस का मतलब क्या है? दैट मीन्स कि आपको मान लो पच्चीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं तो उसका दस परसेंट ही एनपीएस काटा जा सकता है। कितना? दस प्रतिशत, ठीक है। पीएफ में ये छूट आपके ऊपर भी डिपेंड रहती है, कुछ सरकार और विभाग की तरफ से भी बताया जाता है, लेकिन आप कितना भी मर्जी, लेकिन एनपीएस टीयर वन के तहत आप सिर्फ दस परसेंट राशि कटती है। तो इसमें कहा है कि पीएफ ना काट करके एनपीएस को काटा जाना चाहिए। इसके अलावा इन्होंने कहा है जो मानदेय है कर्मचारी को <clears throat> वो समय अंकित मानदेय समय पर दिया जाना, यानी कि हर महीने जो टाइम है, फिक्स टाइमिंग है, उस पर दिया जाए। ऐसा नहीं है छः महीनों की सैलरी रोक ली और दे नहीं रहे। तो ये भी इन्होंने कहा है, एनएचएम ने कहा है कि भाई इनको टाइम से सैलरी है जो दी जानी चाहिए। तीसरा पॉइंट यहाँ पे इन्होंने कहा है कि Rajasthan contractual civil post rules में नियुक्त कार्मिकों के मानदेय से एनपीएस की कटौती के लिए आहरण और वितरण अधिकारी अपने स्थानीय राज्य बीमा और प्रा-, प्रावधायी निधि विभाग एनपीएस में संपर्कत नियमित कार्मिकों की भांति प्राण नंबर आवंटित कराकर उनके मानदेय से की गई एनपीएस कटौती की राशि उनके एनपीएस खाते के अनुसार जमा करना सुनिश्चित करें, ठीक है। दूसरा, तीसरा पॉइंट क्या है कि प्राण नंबर मिलते हैं साथियों, ठीक है। एनपीएस के लिए एक प्राण नंबर मिलता है, एक आपको कार्ड मिलेगा, ठीक है, जिस पर आपका फोटो होगा, आपकी कुछ डिटेल्स होंगी, प्राण नंबर। तो ये प्राण नंबर जब मिलेंगे तो आपका ऑनलाइन आप लोग अपनी एनपीएस की राशि को चेक, चेक कर पाएंगे, ठीक है। इनका एप्लीकेशन आता है प्राण एनएसडीएल का। तो ये कहें कि प्राण नंबर दिए जाने चाहिए, यानी कि एक आपको एक नंबर मिलेगा दस बारह अंकों का, और उसके आधार पर आप लोग है अपनी एनपीएस की जो राशि है, कितना आपका पैसा जुड़ गया, कितना आप लोगों का कट रहा है, वो सारा देख, देख पाएंगे। तो प्राण नंबर मिलना बहुत ज़रूरी है एनपीएस के लिए। तो ये प्राण नंबर के लिए आपको एक फॉर्म भरना होगा, या अपने स्तर से लोग कुछ भी करेंगे तो आप लोगों को प्राण नंबर भी, हम्म, प-, प्राण कार्ड भी बनवाना पड़ेगा। ये विभाग की प्रोसेस है वो अपने आप करेगा। आपको जब कहे प्राण नंबर के लिए डिटेल्स भरनी है तो आप लोग भर दीजिएगा। तो चार नंबर का यहाँ पर कि संविदा कार्मिक को देय मानदेय का नियमानुसार आयकर टीडीएस की कटौती किया जाना सुनिश्चित करें। तो टीडीएस भी काटा जाएगा अगर आप आय, आयकर के दायरे में आते हैं। पांचवा नंबर पॉइंट है कि कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स के तहत नियमित कार्मिक नियुक्त कार्मिक को एक वर्ष की सेवा पूर्ण करने पर नियम अनुसार मासिक मानदेय में पाँच प्रतिशत की वृद्धि सुनिश्चित किया किया जाना करावें, ठीक है। तो इन्होंने कहा है कि भाई जैसे ही आप लोग सी एस आर रूल्स में हैं, contractual to civil post rule, संविदा नियमों के तहत आपको पोस्टिंग मिल गई है और संविदा नियमों में अगर आपने एक साल का जॉब कर लिया है, कितना, एक साल की नौकरी, मान लीजिए आप लोगों ने एक जुलाई 2022 को ज्वाइन किया संविदा नियमों में और एक जुलाई 2023 को आपको एक साल हो गया, तो आपको पाँच प्रतिशत का जो इंक्रीमेंट है वो दिया जाना चाहिए। पाँच प्रतिशत किस पर मिलेगा? मान लीजिए आपको फिक्स रुपए मिल रहे हैं पच्चीस हज़ार, उसका पाँच परसेंट निकाल लीजिए, वो आपकी सैलरी हो जाएगी इंक्रीज। फिर अगले एक साल किया आपने तो इस तरीके से पाँच पाँच प्रतिशत करके ये आप लोगों की सैलरी अब बढ़ती रहेगी। अगला यहाँ पर बताया गया है कि जो कॉन्ट्रेक्चुअल सिविल पोस्ट रूल्स के अंतर्गत जो कार्मिक हैं उनके सेवा रूल और व्यक्तिगत पत्रावली का नियमित कार्मिकों की भांति संधारण किया जावे, यानी कि जो रेगुलर एम्प्लॉय हैं उनकी तरह ही इनकी नियमित पत्रावली हो, सेवा नियमावली हो, उनका संधारण किया जाए, उनको रिकॉर्डली रखा जाए। सातवां यहाँ पे कहा है कि संधारित की गई व्यक्तिगत पत्रावली में नियुक्ति प्रस्ताव के साथ साथ सभी दस्तावेज, स्क्रीनिंग कमेटी द्वारा अनुशंस अनुशंसित दस्तावेज, नियुक्ति पत्र, कार्यग्रहण रिपोर्ट आवश्यक रूप से समाहित किया जाना सुनिश्चित करें। यानी इनका कहना है कि एक भाई सर्विस बुक बननी चाहिए हर एक संविदा कर्मचारी की जो कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में है, सर्विस बुक बननी चाहिए। उस सर्विस बुक में क्या-क्या होना चाहिए? व्यक्तिगत पत्र में नियुक्ति प्रस्ताव, जो कोई, कोई डॉक्यूमेंट आप लोगों के जितने भी जमा हैं वो हों, और उसमें कोई भी सरकारी आदेश हो, सब कुछ उसमें व्यक्तिगत जो सर्विस बुक है आप लोगों की उसमें सुनिश्चित किया जाना तय करा। में ये कहा गया है कि सर्विस बुक बना ली जाए इनकी, जो रेगुलर एम्प्लॉय हैं इनकी भांति। और आठवां यहाँ पर है Rajasthan contractual hiring to civil post rule 2022 के तहत नियुक्त संविदा कार्मिकों को नियुक्ति आदेश के प्राव-, प्रावधान अनुसार अन्य सभी लाभ दिया जाना सुनिश्चित करें। यानी कि जो आदेश हैं, संविदा नियम में जो वेतन है, भत्ते हैं, जो कुछ भी है, उनके तहत सारे के सारे लाभ हैं इनको मिलने चाहिए। जैसे मेडिक्लेम पॉलिसी का भी है, एनपीएस का है, टीडीएस है, ये सारा कुछ जो भी मतलब संविदा नियमों में के बहुत बड़े संविदा नियम हैं, लंबी प्रोसेस है उनका, ठीक है, समझने में काफ़ी आसान भी है, काफ़ी लोगों के लिए काफ़ी टफ भी हैं। तो इन्होंने कहा है कि जो भी कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में नियम कायदे कानून हैं उन सब का लाभ कॉन्ट्रेक्चुअल रूल्स में आने वाले जो कर्मचारी हैं उनके लिए सुनिश्चित कराया जाए। तो ये बात है साथियों। और इन्होंने कहा है Rajasthan contractual hiring to civil post rules के तहत जारी नियुक्ति आदेश में वर्णित अनुसार मानदेय के भुगतान हेतु वर्ष 2022-23 और 23-24 की अवधि के लिए पूर्व में इस कार्य द्वारा जी जारी की गई प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृति के अनुसार उपलब्ध कराई बजट राशि को उपयोग करें। तो इन्होंने कहा है कि भाई जो एनएचएम ने पहले जो राशि उपलब्ध कराई थी प्रशासनिक और वित्तीय सहमति के लिए 2023, 23 24, 22 23 की, तो उस, उस राशि का यहाँ पर उपयोग करें। तो ये कहने का मतलब ओवरऑल ये है। अब देखिए, अब आसान भाषा में ये तो पढ़ के बता रहे थे, एनपीएस काटा जाना चाहिए, पीएफ नहीं, ठीक है। दूसरी बात, जो भी है अंकित मानदेय है वो समय पर दिया जाना सुनिश्चित करें। किसी को 18,900 मिलने हैं तो 18,900 टाइम पर मिले। तीसरा ये यहाँ पर है प्राण नंबर दिए जाएं जो संविदा कर्मचारी हैं जो सिविल पोस्ट रूल्स में आ रहे हैं। टीडीएस की कटौती की जाए। पांचवा यहाँ पर है 5% सालाना वृद्धि एक साल की सेवा होते ही। छठा है यहाँ पर नियमित पत्रावली बनाई जाए कार्मिकों की भांति व्यक्तिगत पत्रावली, और उस पत्रावली में सारे के सारे डॉक्यूमेंट जो कुछ भी आप कर रहे हैं वो उसमें रिकॉर्डली रखे जाएं। और सबसे लास्ट में है कि प्रावधान अनुसार जो भी लाभ हैं कोई सी एस आर रूल्स के, वो यहाँ पर सभी कार्मिकों को दिए जाने चाहिए। तो ये जानकारी है, 5% यहाँ पर वृद्धि होगी, समय पर वेतन मिलेगा, प्राण नंबर जनरेट होंगे आप लोगों को, एन पी एस काटा जाएगा, पी एफ नहीं, टी डी एस की भी कटौती होगी, ठीक है, और समय पर वेतन मिलेगा। ये जानकारी दी गई है एन एच एम की तरफ से। किसको? सभी सी एम एच ओ को। किसको दी गई है? सभी सी एम एच ओ को। यहाँ पर देखिए एन एच एम मुख्यालय की तरफ से सभी सी एम एच ओ को दी गई है। तो ये जानकारी है साथियों, 5% की वृद्धि होगी। आपको करना क्या है? आपको कुछ नहीं करना, आपके लिए बस एक चीज़ है, आपको ये जब प्राण नंबर आप लोगों का जनरेट हो तो उस टाइम पर आप लोगों को थोड़ा सा डिटेल्स वगैरह भर करके देनी होंगी और ये आपसे मांग ली जाएगी जानकारी, या मांग भी ली गई होगी, प्राण नंबर हो सकता है जनरेट भी हो गए होंगे, जिनके नहीं हुए उनके हो जाएंगे। सिर्फ प्राण नंबर के लिए ध्यान देना है। बाकी अगर आपके नियुक्ति आदेश में कोई समस्या है या कोई गड़बड़ी है तो उसको ठीक करा लीजिएगा, बाकी आपको करने का कुछ नहीं है, ठीक है। जैसे ही एक साल आपकी होगी आपको 5% वेतन की वृद्धि मिल जाएगी, ठीक है। बस ये है, कुछ नहीं करना आप लोगों को। धन्यवाद फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही साथियों। जय हिंद, जय भारत।